हेलो, नमस्कार, किसान साथियो, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूं गवार की खेती किस तरिके से गरे जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यो कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल सकर पनाना क्यों जूरूरी है गौहर के खेती के लिए कौन सा बीज का सुनाओ करें कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमे हैं किस तरह में बीज का उप्षार करना है और इसके लिए में बीज की मात्रा की कितने जूट पड़ेगी इसकी खेती से तता ऐसे चेतरों में की जाती है गौर की खेती के लिए जल परबंदन का होना बहुत जूरूरी है और इसमें केट परबंदन और रोक परबंदन भी बहुत जूरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसकी विज़ाए क् düşünract कौन से साanza ने रखें जिसके की 20 काउन कौन सो पर 27 खो जिसे कि इमΕका flipped filter हो जिसे कि एम एक अच्छे इंकम पराप्त हो इस वीडियो को अन्त तक जुरूर देखे ताकि आपको खिती से जुरूरी से भी जानकारी पराप्त हो अगर आप चैनल पर नई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जुरू करे ताकि इन्ने किसानों को जानकारी पराप्त हो अगर आप और आने वाली वीडियो पर नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अर्थ सुसक इलावकों में होती है यह गरम वोसम की फसल है इसका अच्छा दाम भी मिलता है इसके किसान सलाना लाखोर उपए की कमाई कर सकती है इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान, हरियाना, उत्तर, पद्देश, अंपिवा, माराश्टर के कुछ इस्सों में की जाती है माराश्टर में लगवग नो एक्टेश चेतर में इसकी खेती की जारी है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तो धारू पस्वों की दूद देने की समता में वर्दी होती है गवार से गोंद का निर्मान भी किया जाता है गवार गमगा फ्योग अन्यक उतपादों में होता है गवार फली से स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दालता सूप बनाने में भी किया जाता है ग्रामिन चेतरों में यह एक काफी लोग पीडिया फसल है हेलो नमस्कार सभीकिसान बायों का मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको 365 गवार की वराटी के बारे में कुछ विशेशता हैं बताऊँगा गवार की 365 वराटी की पैदाबार सबसे अच्छी होती है यह गवार बिल्कुल वाइट होता है अगर बारिश जादा हो जाए तो इस वराटी का रंग कुछ काला भी पड़ जाता है लिमिट्टी में की जा सकती है पांस के जीब पैकट के किमत पांसो रुपए के आसपास होती है 365 वराटी के पौद्दग्याइट सबसे जादा होती है इस वराटी में किसी भी वरकार की कोई विमारी नहीं आती है अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और इंडिन टेक्निकल फार्मिंग को सुब्सक्राइब करें धन्यावाद नमबर साथ खेत की त्यारी, बराट फसल पत्ति या फसल चक्कर, नमबर नो बीज का चुनाओ, बीज की उननत किसमें, बीज का उप्चार, बीज की मात्रा, नमबर दस बिजाई या फसल की बुआई, नमबर ग्यारा फसल की बुआई, ठता ऐसी से चेतरों में, नमबर ब जल का परबंदन, नमबर शोड़ा कीट वा रोगा परबंदन, नमबर शोड़ा इंसेक्टिस साइड वा टोनिक का स्प्रे, मरस्ता कटाई फिर कडाई फिर पंदारन, ये मुक्के शावदानिया है जो में गवार की फचल में रखनी चाहिए, गवार की खेती के लिए उप्यूकत समय, गवार की खेती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है, कालीन फचल की वाई के लिए मई महिने का परतंप खोड़ा उप्यूकत समय है, जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं, देरी से वाई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प आगमन के समय ही गवार की भूआई कर देनी चाहिए, बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटी अफ्यूफद होती है, मई मैने में हम अगित्ती वराइटी, वाजून जुलाई में हम पचेत्ती वराइटी, या फिर हम समय के उनुशार ही वराइटी का चुनाव करते हैं, खेत का चुनाव इसके बाद हम बाजरा की विजाई के लिए हम खेत का चुनाव करते हैं अगर पहले उस खेत में सर्षों की विजाई की थी तो सर्षों के फनों को रोटो वटर की साथा से दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सर्शों के फानों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई फिर आप हैरो की साथा से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साथा से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप रोटावेटर की सायता से दो तीन बड़ जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेट नहरी है तो खेट को लेजर लेवलवर की शायता से संतल कर दे ताकि खेट की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई सबसे पहले अपने खेट की मिट्टी की जांच करवा ले जिस से हमें यह पता सकता है कि मिट्टी में कौन-कौन से पॉसकत्तों की कमी है वो खेत की मिट्टी किन किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहू, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, कन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टी की जांच से हमें यह पता चल जाता कि इस मिट्टी का पी-एच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं यह परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सी फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा ले अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पी-प्यम ज़्यादा हो सकता है और इसमें बीज का उंकौन के समय यह एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पी-प्यम एक जार से कम है तो यह ऐसे भी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सोपर्टिस्थ हो जाता है अगर पाने का पीपेम एक जाए से जाजा हता है तो इसमें बेजगां कॉन सही तरिक्के से नहीं हो पता है इसलिए पाने की जांस करवाना बहुत जुरूरी है गौार की फचल में मेट्टिबल के पाने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गौार की फचल ची नहीं होती है अगर सिचाए के लिए जूर्ट पड़े तो हमें नहीं पाने का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्यारी हुए गौबर की खात अगर आप खेत में गौबर की खात का इस्तेमाल करते हैं गौबर की खात जमीन में अच्छी तरह भी खायकर जमीन को सुम्तल कर देना चाहिए गौबर की खेते के लिए भूमी गौबर की खेते के लिए उंचित जल्ड निकास सबादी दोमट वा बलूई दोमट मिटी से रोतम रहती है यह पसल सिंचित वा एसंचित दों चेतरों में सफलता प्रूप उगाई जा सकती है अलकिसारी वा लवनिय भूमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गौबर की खेते हैं सानी से की जा सकती है गौबर के लिए एक जुताई मिल्टी पलटने वाले हल या डिसक हैरों से क्रोश जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक कल्टिविटर से जुताई प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी सरक्सित रहे जुलाई जुन के दिवतियों पकवाड़े में ही करने चीए इस प्रकार त्यार खेत में खर्पतवार कम पनपते हैं गौबर पसल के लिए जलवाईू गौबर एक सुका सहन करने वाली गरम जलवाईू के पसल है यह उन्चेतरों में असानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वार्षिक वर्षा 30 से 40 सेंटीमेटर तक होती हो विजों के अंकूर्ण वाई जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 सेंटीमेटर के निचे तामान उप्यूकत होता है गवार एक परकास से विदन से फसल है अताइस फसल में फूल वाय फलियों का निवान के वर्षिक के मोसम में ही होता है अताइद एक बारिस वर्षांत वाट ठंड गोया सैननी कर पाती है जिन छेतरों में अताइद गरमी पड़ती है पंतों सिचाईगी सुद्दा उपलब वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुषक और अज सुषक दोनों दुसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंदिया फसल है जो 18 से 30 डिग्री से लस्टिस के औस अतामार मरपकती है ख्रेव के गरम और आदर जल से बारी मिट्टी में फसल अच्छी तरह से बढ़ती है जिदी मिट्टी की सत्राइब फसल पत्ति या फसल चकर फसल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समय बारी फसलों को लगाता रदल बदल कर वोना ही फसल च फसल चकर आपनाने तके नहाने वाली की पुरिशाणियों ऐसी चुटकारह मिलता है। फसल चकर का इस्तेमाल कर किसानभाई अपनी भूमई मी शे लगातार अच्छी फसल ले सकती है। और इसके अपनाने छेट की पार्फ नीयक एक आफ़ निये रहती है। जिसके करण बुमी में विशेले गुण आ जाते हैं, बुमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर बुमी पहें पाई जाने वारी चोटी प्योगी मित्र की टनश्ट हो जाते हैं और बुमी दीरे दीरे बंजरू रूप जान करने लगती है। फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के बनाने से बुमी की उर्ख सकती बनी रहती है। फसल चक्कर के बनाने से बुमी में अमलिया और सारी गुण पोशकततों और जविक पदार्तों की मातरा संतूलित रहती है। फसल चक्कर के अपनाने से फसल में कई तरह के कीट और बीज जनित रोग नहीं लगती है। इसके अपनाने से फसलों में पैदावार अधिक मातरा में प्राप्त होती है। जिसके गुणबत्ता भी अच्छी पाई जाती है। बूमी में फसल चक्र बनाने से रसाइनिक उरोग कम आतरा में इस्तेमाल किया जाते हैं, जिससे मिट्टी दुस्षित होने से बचती है, फसल चक्र बनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलती है, जिसकी वज़ाई से किसान भाईयों द्वारा रसाइनिक फसल चक्कर के दोरान फली वाली फसलों के बोने फर खेत में नाइट्रोजन की पूर्टी बनी रहती है। फसल चक्र अपनाने से खेत में खरपतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फसल चक्र करके दोरान अधिक गुड़ाय वाले फसलों को बोने पर खेत में खरपतवार नश्ट हो जाते हैं। फसलों को उगाने के बाद दो से तीन साल में एक बार धनलनी फसलों को जुरूर उगाना ची है। जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा हो और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो। और उसका बाव भी अच्छा हो क्योंकि एक बड़ी अक्वालिटी का बीजी हमें का अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है बीज की उनत किसमे गवार की उनत किसमे बजार में गवार की कई उनत किसमे देखने को मिल जाती है जिने चारे दाने और अरीफलियों के दार पर 3 बागों में बाटा गया है उननत किसमे इस परकार है आरेचारे के लिए उननत किसमे ये मुख्यत आरेचारे के लिए क्यों की जाती है अगर आप पैदावार के लिए उपयोग करते हो तो दाने वाले उनत किसमों का ही चुनाव करना चाहिए अगर आप एरेज चारे के लिए उपयोग करते हो तो एरेज चारे वाले उनत किसमों का उपयोग ग्वार के बीजों की मातरा वह है बीज उप्चार यदि आप ग्वार की फसल दानों और अरिफिलियों के लिए करना चाहते हैं तो एक अंकड के लिए दाने की फसल के लिए 5-6 किलो बीज प्रियापत रहता है और अरिखाद फसल में 15-16 किलो प्रियापत प्रियापत की जूर्ट होती है इसके लावा आप अरेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाहते हैं तो 16-17 किलो प्रियापत की जूर्ट होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्टिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए ताकि विजो को आर में फंपुद या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्धोय में जड़ो के दिक मातरा में गांट फायदा करने के लिए जौनू रोद्दक राइजोबियम उर्ग से उप्चारित कर लेना चाहिए एक एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वारी दो पैकट वार जौनू रोद्दक की जूर्ट होती है सबसे पहले हम अफायार यानि सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उप्चारित करते हैं फंगिसाइड को उप्चार करने का मुख्य उद्देश्य है फंगस की भीमारियों की रोक ठाम के लिए क्या जाता है और इंसेक्टिशाइड दॉऔं से उपचारीत करने का मुक्ष्ध अदेश्य ऐ दिमक जैसे रोक ठाम के लिए क्या जाता है और राजयोबियम कल्चर का प्योग खेत में जिवानों की संख्या बढ़ाने के लिए उप्योग किया जाता है जिससे खेत में जिवानों की संख्या बढ़ जाई जिसे की एक अच्छी फ़सल पराप्त हो। पर तेक टेर प्रयापत रहता है पूरो नाइट रोजों फास्पोस्ट की मातरा बढ़ाई के समय खेत में डाल देनी चीए इसके तरित गवार की विजाई को बढ़ाई से पहले राजयोबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वबाद आई किलोग्राम गुट के गोल में 15 किलोग्राम भी उसको प्चारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दया करता है खेत की तैयरी के समय पांच टन गुबर या कंपोस्ट कार्ड या दो तिन वर्स में एक बार अब वगरारें कैनट से प्र्योग से पहले मिट्टी गजांस करवा लेने चाहिए मैं गवार की वाओ lub आइक के लिए गोार की गवाओं के अमेशक्वार की अमेशक्री वाई हलके कुंडों मेले की सहाइटा से कर यूंडों में पनक्ती दूरी पंसाड़ि से पचाश सेंटिमे प्रियापत मातरा में नम्मयों चीए जिससे बीज का जम्माव शिग्रावा प्रियापत मातरा में होसके अगर आपने नेरी छेत्र में बिजाए किया है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खर्पतवार नियंतर के लिए पेंडा में लिथियां 30% EC का 500 mm को डाइसोलेटर पानी में मिला कर इसका चुटकाव कर दे जिसे की केद में खर्पतवार नहीं होगे खर्पतवार नियंतर गवार के फचलों को खर्पतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए समाने फचलों के 15 से 20 दिन बाद की तरह के खर्पतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद्दूब भास परूक है गवार की फचलों में समासमा पर निराई गुडाई करके खर्पतवारों को निकलता है रहना चीए इससे पूद्द की जोडों का विकास भी अच्छा आता है और जोडों में वायू संचार भी बढ़ता है दाने वाली फचल में बैसालीन एक किलो पर ती एक्टेर की दर से खेत में बुआई से पूरों मर्दा की उपरी 8 से 10 संटीमें से सत्ता है बर चटकाओ कर खत्तर पार और उपर नियंतर पाया जा सकता है खरपतवारों के नियंतर न एक्टू फसलों की बुआई के दो दिन पर चात पैंडा में लिध्यान 30% इसी का भी छटकाओ कर सकते हैं बिजाई के 30 दिन बाद खेत में खरपतवार उग जाते हैं जिस खरपतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आच से कर देनी चाहिए निराई गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़्यदा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंदन करना चीए क्योंकि गवार की फसल में ज़्यदा पानी की जूट नहीं होती है गवार की फसल में कीट वर रोग फ्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई किसमा खेत में किलून फोस एक पाइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर बीच से पचिस किलो परती एक टैर की दर से भूमी में मिलानी चाहिए बॉने के समय बीच को कलोरिफाइर इस किट ना सकी दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीच की दर से पचार कर बोना चाहिए नमबर दो कातरा इस किट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेट के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेट में परकॉप होने पर मिथाइल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ति से चुण की 20-25 किलोग्राम आतरा पत्ति अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए मोहिला या किट पोदक के कमल बागो का रस्चुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतरन हत्तु मोनो कोड़ोट फास आदा लिटर अतरा को 500 लिटर पानी के गोल में मिला कर चुटकाओ कर देना चाहिए इन किटों के नियंतरन के लिए ट्राइजोफोस या मेला थ्यान की एक लिटर मातरा को पानी में गोल बना कर पत्ति एक्टेर की दर से चुटकाओ करना चाहिए इस विमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस विमारी के नियंतरन है तु रोग रोधी किसमों का उगाना चाहिए बीज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परती किलो बीज की दर से उप्चारित करकर बोना चाहिए चाचिया इस रोग के कांड पोद्य के उपर स्पेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तु 25 किलो ग्राम के भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बड़वार और फुलों की संक्या में जबर्दस्त वद्दी केनने के लिए हमें दो से तीन स्प्रेक करने चाहिए चिपवाय रहतेला की रोग थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का असा टाप जैसे दुवाई यों का छिटकाओ करना चाहिए अन्य के टवाय रोग रोग की रोग थाम के लिए आप अपने नस्दी की डोक इसके बाद हमें इसकी कटाई कर लेने चीए कटाई करने के बाद हमें इस पसरकार पंडान कर देना चीए अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो शूडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर और इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को स्प्राइड करें खर्मिह अगर रमिदा लाण सेज़ нес कि बाद हमें खर्मिंग झाल